नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। यूपी ट्रिपल एससी पीटी की तैयारी कर रहे हैं तो फ्री वाला हमारा टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका कि पूरा नाम है UP triple S C PET by study for civil services, यानी कि at the rate UP triple S C PET by study for civil services, बिना किसी स्पेस के, ना कोई अंडरस्कोर है। लगातार उसमें यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी से जो सिलेबस है जितनी भी, उसको pics के फॉर्म में दे रहे हैं, बिल्कुल शॉर्ट pics है। उतना अगर आप जो है कर लेंगे, काफी कुछ जो जितना भी पीटी में जीएस जी के current affairs है सारी जो है आप लोगों आपकी तैयारी हो जाएगी। उसी में टेस्ट सीरीज का भी लिंक मिलेगा, क्विज भी उसी में चालू कर दी है, लगातार उसको follo करके रखिए, लगातार आपके लिए लगे हुए हैं, आप देख रहे होंगे। उस ग्रुप की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जो हमारा डिस्क्रिप्शन में है उसी से ज्वाइन करिएगा। वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है उसी से ज्वाइन करिएगा, या फिर ये वाला ग्रुप है देख लीजिए ध्यान से। telegram में ये लिख के सर्च करना है UP triple S C PET by study for civil services, बिना किसी स्पेस के। ये वाला ग्रुप है, अपना ध्यान रखिएगा। ये वाला दूसरा कोई चैनल है, इसको ज्वाइन कर सकते हैं आप चाहें तो। ये वाला हमारा मेन चैनल। इंस्टाग्राम में ये हमारा पेज follo कर लीजिएगा, study for civil dot services. इसमें स्टोरी हाईलाइट, जो हाईलाइट और प्लस पोस्ट जरूर देखते रहिए। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना जरूर कमेंट करके बताइए कितने आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं।
दोस्तों UP triple S C PET exam के लिए हमारी क्विजेज लगातार चल रही थी और videos आप लगातार देख रहे हैं। ये आज की क्विज है और इसमें 100 एमसीक्यूज हैं टोटल। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आप देख रहे हैं, भारतीय संविधान को माना गया है, किस प्रवृत्ति का माना गया है ये आपसे पूछा जा रहा है। संघीय है, एकात्मक है, संसदीय है या फिर रूप में, मतलब रूप विधान में संघीय है और भावना में एकात्मक है। तो इसका जो चौथा वाला है वो सबसे सही है। संविधान का जो रूप विधान है वो कैसा है, संघीय है, लेकिन भावना उसकी एकात्मक है। इसका डी वाला सही था। इसके बाद दूसरे प्रश्न में कहा गया कि भारतीय संविधान में नागरिकों को की समानता का वचन दिया गया है। अब ये किस चीज की समानता का वचन दिया गया है? अभिव्यक्ति और विश्वास, हैसियत और अवसर, विचार और अभिव्यक्ति, और अवसर और अभिव्यक्ति। ठीक, तो विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का आश्वासन दिया गया है। जबकि समानता की अगर बात करें तो अवसर की समानता है और हैसियत की समानता है, तो इसका जो बी वाला है वो सही। ध्यान से विकल्प को देखना आवश्यक होता है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे संविधान की आत्मा के रूप में माना गया है? तो निश्चित रूप से प्रस्तावना जो है भारतीय संविधान की, वो संविधान की आत्मा है। ठीक है, उससे हमें पूरे संविधान का दर्शन हो जाता है। इसके बाद चौथे नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। 1935 में किसने सबसे पहले संविधान सभा का सुझाव प्रस्तावित किया था? ये व्यक्ति कौन से थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, या गांधी जी थे, या जेपी नारायण थे, या एम एन रॉय थे? तो एम एन रॉय थे जिन्होंने कि सबसे पहले इस चीज का प्रस्ताव दिया था। किस चीज का? संविधान सभा का। इसके बाद देखिए पांचवें नंबर के क्वेश्चन को, भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिला सदस्य थी ये आपको बताना है। 12, 13, 15 और 17 ऐसे करके दिया हुआ है। आप बताइए कि इसमें से कौन सा होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो 15 हो जाएगा। 15 कुल महिला सदस्य थी उस समय जब संविधान सभा गठित हुई थी। इसके बाद छठवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। संविधान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे ये आप बताइए।
तो ये डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे, ठीक, इनका नाम आप देख सकते हैं। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या सात, संविधान सभा के अल्पसंख्यकों की उप समिति के अध्यक्ष का नाम बताइए। अल्पसंख्यकों की उप समिति के अध्यक्ष का नाम आप बताइए। थोड़ा सा प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। और इसमें जो विकल्प दिए हैं, नाम दिया है अल्लादी कृष्णस्वामी अय्यर का, पट्टाभी सीतारमैया है, एच सी मुखर्जी हैं और के एम मुंशी हैं। तो ये एच सी मुखर्जी थे, उप समिति के अध्यक्ष, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न देखिए आठवां, ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन कौन थे? तो ये डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ड्राफ्टिंग कमेटी। प्रश्न संख्या नौ को देखिए, भारत का संविधान लिखा गया था, उसे तैयार होने में कितना समय लगा था, एग्जैक्टली यही पूछा जा रहा है आपसे। तो दो वर्ष ग्यारह महीने अट्ठारह दिन का टाइम लगा था, तो न तो ये दो साल था न तीन साल था, दो से ज़्यादा और तीन से कम, तो इसीलिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से बी वाला हो जाएगा, दो वर्ष से ज़्यादा लेकिन तीन साल से कम। इसके बाद दसवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं, भारत का संविधान संविधान सभा के द्वारा, अब यहाँ आपको डेट बतानी है कि उस डेट पर अपनाया गया था और 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था, संविधान सभा के द्वारा उसे अंगीकृत किया गया था, वो तारीख बताइए। तो 26 नवंबर सन उन्नीस सौ उनचास प्रस्तावना जो है उसे अगर आप पढ़ते हैं तो उसमें संविधान के अंगीकृत करने की या जो एडॉप्ट करने की तारीख है वो दी हुई है, ठीक है। तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। इसके बाद अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, यानी ग्यारहवां, इसमें से कौन सा कारण नहीं है जो कि भारतीय संविधान के निर्माण में योगदान देता है? तो औद्योगिक क्रांति, ब्रिटेन में संसदीय लोकतंत्र, रूस में समाजवादी क्रांति या अमेरिका में अधिकारों का विधेयक। आपको ये बताना है कि इसमें से कौन सा ऐसा कारण नहीं है जो कि भारतीय संविधान के निर्माण में योगदान देता है। तो निर्माण में योगदान देने के लिए जिम्मेदार कारण कौन सा नहीं है? औद्योगिक क्रांति। बाकी सभी हैं। औद्योगिक क्रांति से हमें प्रेरणा मिल सकती है, विकास करने की प्रेरणा, लेकिन संविधान के निर्माण में इसका कोई रोल नहीं था। और आप देख रहे हैं इसमें ब्रिटेन का जो संसदीय लोकतंत्र था उससे भी हमें प्रेरणा मिलती थी कि हमारा अपना संविधान होना चाहिए। रूस के समाजवाद से हम पहले से ही प्रेरित हो रहे थे और अमेरिका की आज़ादी ये भी काफ़ी असर डालती। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न संख्या बारह, इसमें से कौन सा भारतीय संविधान की एक महत्वपूर्ण विशेषता नहीं है? तो हमारा जो भारतीय संविधान है वो एक लिखित संविधान है, ठीक है, जो विशेषता न हो वो आपको चुनना है। यह अनुनेय अर्थात संशोधित हो सकता है, लेकिन अनम्य भी है, अर्थात नम्य भी है और अनम्य भी है, लचीला और कठोर दोनों है, क्योंकि इसकी मूल संरचना में परिवर्तन नहीं किया जा सकता है। ये एकल है और संघीय भी है। इसे इसे राज्य के राज्यपाल यानी सांसद और विधायकों के परामर्श पर जो राज्य का राज्यपाल है वो संशोधित कर सकता है। तो संविधान एक देश स्तर की यानी राष्ट्र स्तर की चीज है, तो उसमें राज्य का राज्यपाल कैसे संशोधन कर सकता है? तो यही वाला गलत है, ये साफ साफ देख कर भी मालूम हो रहा है। अगले प्रश्न को देखते हैं और प्रश्न संख्या तेरह में कहा गया है कि भारतीय संविधान में कितने शब्द हैं। अब ये तो एकदम फैक्चुअल क्वेश्चन है, तो आप जानते हैं कि बहुत बड़ा संविधान है तो जो सबसे ज्यादा वाला विकल्प होगा उसको चुन लीजिएगा। तो इसमें अगर आप देखें तो कुल एक लाख बीस हजार शब्द हैं।
अगले प्रश्न को देखते हैं। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों और स्थानों को वस्तु की सुरक्षा से संबंधित करके देखता है? मतलब स्मारक और स्थान जो है या वस्तु है उनकी सुरक्षा से संबंधित है, तो ये अनुच्छेद कौन सा है? तो आर्टिकल नंबर 49 जो है उसमें इसका प्रावधान किया गया है। हालांकि समय-समय पर अलग-अलग स्थानों पर जिक्र तो हुआ है कि स्मारकों का संरक्षण करना चाहिए, ये सब चीजें, लेकिन क्लियर कट इसको दिखाया गया है आर्टिकल नंबर 49 में। इसके बाद 15वें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा आर्टिकल विधिक समता यानी कानून के सामने सब बराबर है इस बात को डिनोट करता है? तो ये 14वां है, समता के अधिकार में आता है, जो मूल अधिकार है उसमें, इसे हम देखते हैं। ठीक, कानून के सामने हर वर्ग बराबर है। प्रश्न संख्या 16 को देखिएगा। संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार ने भारत रत्न और पद्म पुरस्कारों को शुरू किया था? ये कौन सा आर्टिकल था? यहाँ पर आर्टिकल नंबर 15, 16, 17 और 18 दिया है, तो ये है 18, ठीक, अनुच्छेद 18। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद मानव के क्रय विक्रय तथा जबरन जो बधुआ मजदूरी होती है उसको प्रतिबंधित करता है? बताइए, ये मौलिक कर्तव्य, मौलिक अधिकार की जो श्रेणी है उसी में आता है। तो ये 23वां है, 26वां है, 24वां है या 32वां है? यहाँ नंबर दिया है और इसका जो करेक्ट आंसर है वो 23वां हो जाएगा। ठीक है, ये 23वां आर्टिकल है जिसमें कि इस प्रकार का प्रतिबंध लगाया गया है। प्रश्न संख्या 18 में चलते हैं। कौन सा मौलिक अधिकार अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की बात करता है? तो इसमें आप देख लीजिए कि सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार जो है मौलिक अधिकारों में, वो अल्पसंख्यक, अल्पसंख्यक वर्ग जो है उसके हित और संरक्षण की बात करता है। इसका डी वाला सही। इसके बाद प्रश्न संख्या 19 को देखते हैं। संवैधानिक उपचारों के अधिकार के अंतर्गत क्या चीजें आती हैं, मतलब संवैधानिक उपचारों का अधिकार किस अधिकार या किस चीज की श्रेणी में आता है? तो ये मौलिक अधिकार है, ठीक है, इसमें ए वाला सही है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार आर्टिकल 32 वाला जो मामला है वो मौलिक अधिकार की ही कैटेगरी में आता है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न संख्या 20, और इसमें कहा जा रहा है कि मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए संविधान ने किसे विशेष उत्तरदायित्व सौंपा है? तो जो सुप्रीम कोर्ट है, देश का सर्वोच्च न्यायालय, उसके पास ये राइट्स हैं कि वो मौलिक अधिकारों का पूरा पूरा संरक्षण करे और देखे कि नागरिकों को वो सब प्राप्त हो पा रहे हैं या नहीं। ठीक, तो उच्चतम न्यायालय। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 21, इसमें कहा गया कि मार्च 2019 तक उपलब्ध जानकारी के हिसाब से भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं, क्योंकि लेटेस्ट जो फेरबदल है वो वहीं तक हुआ है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 11। फिलहाल तो 11 ही है। यहाँ बात हो रही है मौलिक कर्तव्यों की। प्रश्न संख्या 22 में कहा गया कि मौलिक कर्तव्य से संबंधित जो अनुच्छेद इक्यावन क है या आर्टिकल नंबर 51 क्लॉज ए, उसमें संविधान में या उसको संविधान में किसके द्वारा शामिल किया गया है? तो संशोधन करना पड़ता है ना, कोई नई चीज आप कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड कर रहे हैं। तो ये कौन से नंबर का कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था? बयालीसवां था, और बयालीसवां संशोधन कई मामलों में महत्वपूर्ण।
इसके बाद तेईसवें नंबर के प्रश्न को देखते हैं। यहाँ कहा गया कि निम्नलिखित में से किस समिति की संस्तुति या रिकमेंडेशन के आधार पर जो मूल कर्तव्य हैं, यानी फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, उनसे संबंधित प्रावधानों को indian constitution में ऐड किया गया। तो ये स्वर्ण सिंह समिति थी जिसकी की सिफारिशों पर मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया और ये बाध्यकारी नहीं है, ये आप भी जानते हैं। प्रश्न संख्या 24 को देखते हैं। बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया है, इनकी संख्या कितनी है? तो टोटल अगर देखा जाए, मतलब बयालीसवें संविधान संशोधन के हिसाब से, तो जो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा शामिल किए गए मौलिक कर्तव्य थे वो टोटल दस ही थे, ठीक। तो इसका सी वाला सही है, न कि ग्यारह, दस। इसके बाद पच्चीसवें को देखते हैं। पच्चीसवें में कहा गया कि भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य के रूप में नहीं देखा जाता है। तो इसमें जितने भी हैं नीचे वाले वो सब देखे जाते हैं, वो सब मौलिक कर्तव्य हैं, आप देख सकते हैं, लेकिन लोक चुनाव में वोट डालना वाला जो काम है ये कर्तव्य में नहीं आता है, ठीक, मतलब स्पष्ट रूप से इसका वर्गीकरण नहीं किया गया है। प्रश्न संख्या 26 को देखते हैं। भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है, ये बताने की जरूरत नहीं है, पांच वर्ष का होता है। इसके बाद देखिए सत्ताईसवां, भारत के संविधान के, अब यहाँ पे आर्टिकल आपको चुनना है कि उसके अनुसार राष्ट्रपति के पास अध्यादेश जारी करने की शक्ति होती है। राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति और राज्यपाल की अध्यादेश जारी करने की शक्ति, ये दोनों पता होने चाहिए। फिलहाल इसका जो पहला वाला है वही सही है। ये आर्टिकल नंबर वन टू थ्री है, मतलब एक सौ तेईसवां अनुच्छेद है जिसके द्वारा राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करने की शक्ति रखता है। प्रश्न संख्या 28 को देखते हैं। भारत में राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत किया जा सकता है? तो यहाँ कुछ विकल्प दिए हुए हैं, दस, पंद्रह, बारह, अठारह। बारह सदस्यों को मनोनीत किया जा सकता है, ठीक, बारह टोटल। प्रश्न संख्या उनतीस को देखते हैं। भारत में राष्ट्रपति अपना कार्यकाल पूरा होने से पहले त्यागपत्र अगर देना चाहे तो किसको देगा? उपराष्ट्रपति को देता है, ठीक है। शपथ ग्रहण का जो पूरा समारोह होता है उसमें शपथ ग्रहण कराने का काम तो चीफ जस्टिस करता है, लेकिन त्यागपत्र की बात करें तो राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को और उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को, ऐसे ही लोग अपना इस्तीफा सौंपते हैं। प्रश्न संख्या तीस को देखते हैं। अनुसूचित जाति के संरक्षण के लिए एक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र के रूप में घोषित किए जाने की जो ताकत है वो किसके पास होती है? तो भारतीय राष्ट्रपति के पास होती है, मतलब राष्ट्रपति ही ये काम कर सकता है, इसमें जो प्रधानमंत्री है उसका कोई रोल नहीं होता है। अगले प्रश्न को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? अब यहाँ चार स्टेटमेंट है, आप देखिए। पहले वाले में कहा गया कि भारत के संविधान का अनुच्छेद इकसठ, इसमें राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है, ठीक। उसके बाद महाभियोग प्रस्ताव संसद के किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है। महाभियोग प्रस्ताव जो होता है ये संसद की कुल सदस्यता के दो तिहाई से अधिक बहुमत का जब मामला होता है तब पारित किया जा सकता है। और राष्ट्रपति पर राष्ट्रीय सुरक्षा के उल्लंघन के लिए महाभियोग लगाया जा सकता है। संविधान के नियमों के उल्लंघन के लिए उस पर महाभियोग लगाया जा सकता है और कोई ऐसा कारण नहीं है जिससे कि उस पर महाभियोग लगाया जा सके। ये शर्मनाक प्रक्रिया होती है ना, तो इसका डी वाला सही, बाकी जितने हैं वो इसमें रहेंगे।
इसमें गलत कौन सा है? जो डी वाला है वही। इसके बाद बत्तीसवें को देखते हैं। किस भारतीय राष्ट्रपति ने आयरिश स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया था और इसके लिए उन्हें जेल की सजा भी हुई थी? तो ये वीवी गिरी थे, ठीक, इसमें जो नाम दिया है वीवी गिरी जी थे, जो कि आयरिश जो स्वतंत्रता संग्राम था उसमें हिस्सा लेते हैं। प्रश्न संख्या तैंतीस को देखिए। नीलम संजीव रेड्डी, ये भारत के कौन से क्रम के राष्ट्रपति थे? तो छठवें नंबर के थे, ठीक, छठवां क्रम इनका था। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। भारत में निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति निर्विरोध निर्वाचित हुआ है? मतलब उसका कोई प्रतिनिधि प्रतिद्वंदी नहीं था, ठीक, बिना प्रतिद्वंदी के वो एकदम से एक स्वर में चुन लिया गया। तो ये नीलम संजीव रेड्डी थे, ठीक है, इनका कोई यहाँ प्रतिद्वंदी या विरोधी नहीं था। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, यानी पैंतीसवां। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी जो है, इन्हें, इन्होंने वर्ष 2017 में भारत के राष्ट्रपति के रूप में अपना काम शुरू किया। तो ये कौन से नंबर के राष्ट्रपति? क्रम के हिसाब से अगर देखा जाए तो इनका जो क्रम है वो चौदहवां है, चौदहवें क्रम के राष्ट्रपति। इसके बाद छत्तीसवें नंबर के प्रश्न को देखिए। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है? तो ये आर्टिकल नंबर कौन सा है? 66 है, छाछठवां। इसमें ये प्रावधान दिखाई देता है चयन की पूरी प्रक्रिया। इसके बाद सैंतीसवें को देखते हैं। उपराष्ट्रपति को अपना कार्यकाल समाप्त होने से पहले अगर पद से हटाने का अधिकार दिया जाए तो वो किसके पास होता है? वो अधिकार राज्यसभा के पास ही होता है। राज्यसभा का ये पदेन अध्यक्ष होता है तो राज्यसभा ये ताकत रखती है कि उसका कार्यकाल समाप्त होने से पहले उसे उसके पद से हटा सकती है। इसके बाद अड़तीसवें को देखते हैं। इसमें कहा गया कि भारत के राष्ट्रपति के द्वारा चरित्र को बदले बिना सजा की मात्रा को कम करना, मतलब सजा का जो नेचर है उसको बिना परिवर्तित किए सजा को थोड़ा सा कम कर देना, ये आर्टिकल नंबर 72 में वर्णित है। तो इसको क्या कहा जाता है? मतलब एक शब्द में अगर आप कहना चाहें तो क्या कहेंगे? मोहलत कहेंगे, दंड विराम कहेंगे, क्षमादान कहेंगे या विनिमय कहेंगे, विनियम कहेंगे, इस प्रकार का इसमें दिया हुआ है। तो देखिए क्षमादान कहते हैं। क्षमादान जो होता है उसमें ये सजा की मात्रा को कम कर देते हैं, आर्टिकल नंबर 72। इसके बाद प्रश्न संख्या उनतालीस, वर्तमान में राज्यसभा के अध्यक्ष कौन है? तो निश्चित रूप से जो उपराष्ट्रपति होंगे वही अध्यक्ष होंगे, यहाँ आप देख लीजिए। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, यानी चालीसवां, केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों और विभागों में काम की जांच करने के लिए विभाग से संबंधित स्थायी समितियों की स्थापना कब की गई थी, वो डेट आपको इसमें बतानी है, ताकि संसद के प्रति सर, सरकार की जो जवाबदेही है उसको और ज्यादा मजबूत किया जा सके। तो ये उन्नीस सौ तिरानवे में स्थापित किया जाता है, मतलब स्थायी समिति जो है उनकी स्थापना कब होती है? 1993 में होती है, उन्नीस सौ तिरानवे में। ये डेट याद रखिएगा। इसके बाद इकतालीसवें को देखते हैं। इकतालीसवें में ये कहा जा रहा है कि लोकसभा में कितनी सीटें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के प्रतिनिधियों के लिए आरक्षित हैं, कितनी है टोटल? तो 131 है। ये सब फैक्चुअल डाटा है, आपको हर हाल में याद करना ही पड़ेगा, 131। इसके बाद बयालीसवें प्रश्न में चलते हैं। भारत विश्व का विशालतम लोकतांत्रिक प्रजातंत्र है, संविधान सबसे बड़ा हमारे पास ही है लिखित तौर पे, और इसकी प्रथम लोकसभा कब आयोजित की गई थी वो तारीख आपको बतानी। तो उसकी जो एग्जैक्ट तारीख है वो है 13 मई उन्नीस सौ बावन।
संविधान लागू हो जाता है 1950 में, लेकिन जो पहली लोकसभा है उसका गठन होता है 13 मई उन्नीस सौ बावन, पहली बार आयोजन होता है। इसके बाद देखिए तिरालीसवें को, लोकसभा में सदस्यों के द्वारा निजी विधेयक अगर पेश करना है तो उसकी सूचना की अवधि क्या होती है, मतलब कितने समय पहले इन्फॉर्म करना होता है, सूचना देनी होती है। तो एक महीने पहले बताना पड़ता है कि आप कोई निजी विधेयक वहां पर पेश करने वाले हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 44, भारतीय संसद में मंत्रिमंडल के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पेश करने के लिए न्यूनतम कितने सांसदों के समर्थन की आवश्यकता होती है। जो ब्लैंक स्पेस है वहां पे सांसदों की संख्या आपको भरनी है। तो यहाँ देख लीजिए 100 दिया है, 75 दिया है, 25 दिया है, 50 दिया है, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा 50। कम से कम 50 सांसदों का जो समर्थन है वो जरूरी होता है, कम से कम 50। ठीक, इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 45, लोकसभा में मतदान करते समय टाई की स्थिति में, अब इसके बाद एक ब्लैंक स्पेस है, इसके पास वोट डाल, डालने का अधिकार होता है, मतलब वोटिंग हो रही है और पता लगा कि टाई हो गया, यानी दोनों तरफ के जो मत है वो बराबर हो गए, तो जो निर्णायक मत है वो डालने का अधिकार होता है, ये स्पीकर के पास होता है, और स्पीकर जो है वो सत्ताधारी दल से ही बनता है, अक्सर ऐसा ही होता है, हमेशा ऐसा ही होता है। तो वो क्या करेगा, सत्ता पक्ष के पक्ष में वोट डाल देगा और उसके बाद जो सत्ता पक्ष है वो जीत जाएगा, तो हमेशा वो विपक्ष पे हावी रहेगा। तो यहाँ सिर्फ औपचारिकता मात्र होती है। इसके बाद देखिए 46, संविधान के द्वारा विचार की गई लोकसभा की अंतिम ताकत क्या होती है, मतलब अधिकतम ताकत क्या होती है, संख्या यहाँ पूछा जा रहा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो 550 होगा, ठीक, 550 यहाँ आप देख रहे हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, 2019 वाला जो संशोधन हुआ है उसके बाद नई स्थितियां सामने आई हैं, तो 550 यहाँ आप देख रहे हैं बत्ती जल रही है, तो आप जलाकर देख सकते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं, 47 को देख लेते हैं। सैंतालीसवें में आपसे कहा गया कि लोकसभा के पहले स्पीकर कौन थे। बच्चों वाला क्वेश्चन है, जीवी मावलंकर थे। हाँ, जीवी मावलंकर का पूरा नाम बताइए, जी और वी का पूरा मतलब क्या होता है। इसके बाद देखिए 48, भारत में निम्नलिखित में से किस लोकसभा अध्यक्ष का कुल कार्यकाल सर्वाधिक रहा है, सबसे ज्यादा समय तक। तो इसमें अगर आप देखें तो बलराम जाखड़ जी जो है इनका कार्यकाल सबसे ज्यादा लंबे समय तक रहा है। ठीक है, इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। 49, शून्यकाल का मतलब क्या होता है। तो शून्यकाल में कोई अति महत्वपूर्ण जो विषय होता है उसको चर्चा के लिए उठाया जाता है, अत्यंत महत्वपूर्ण विषय, नाम है जीरो और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज की जाती। पचासवें को देखते हैं, राज्यसभा में विशेष शक्ति का आशय इस प्रस्ताव को अपनाकर संविधान के अनुच्छेद, अब अनुच्छेद संख्या आपको बतानी है, उसमें दिया गया है कि वह राज्य सूची में शामिल किसी भी मामले के किसी भी मामले के संबंध में कानून बनाने के लिए संसद को सशक्त बना सके। वैसे देखा जाता है तो राज्यसभा जो है वो निर्बल होती है, ज्यादा पावर किसके पास होती है, जो लोअर हाउस यानी लोकसभा है उसी के पास होती है, लेकिन फिर भी राज्यसभा के पास कुछ ना कुछ पावर तो है ही है, सामान्य विधेयकों के मामले में तो है ही है। तो यहाँ आप बताइए ये कौन सा आर्टिकल है, यहाँ 128 है, 198 है, 223 है और 249 है। तो ये दो सौ उनचासवें नंबर का आर्टिकल है जिसमें इस प्रकार का आशय प्रस्ताव के माध्यम से दो पचासवें नंबर का आर्टिकल है और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। ठीक है, ये प्रस्ताव दिया गया है या प्रस्ताव को अपनाया गया है कि राज्य सूची में शामिल जो भी मामला है उसके संबंध में वो कानून बनाने के लिए संसद को सशक्त बनाती है। समवर्ती सूची, राज्य सूची, केंद्र सूची इस प्रकार से होता है ना। इसके बाद इक्यावनवे को देखते हैं। अनुच्छेद, अब अनुच्छेद संख्या आप बताइए कि उसके प्रावधानों के तहत लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक को राष्ट्रपति बुला सकता है। जो ज्वाइंट सेशन होता है ना, जिसमें कि विवाद की स्थिति का निपटारा करने का प्रयास किया जाता है, तो उसके लिए एक संविधान में कौन सा आर्टिकल, तो वो 108वें नंबर का अनुच्छेद है। ठीक है, आर्टिकल नंबर 108 में जो ज्वाइंट सेशन है उसका प्रोविजन दिखाई देता है। इसके बाद बयान जो बान, यहाँ आप देख रहे हैं बान, माफ कीजिएगा, बावनवें नंबर का जो क्वेश्चन है उसको देखते हैं। राज्यसभा में पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं? तो पदेन अध्यक्ष उप, उपराष्ट्रपति होते हैं और कौन हो जाएंगे? ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट जो है वही पदेन अध्यक्ष होते हैं। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो लोकसभा के लिए 25 होनी चाहिए, राज्यसभा के लिए 30, ठीक, 30 वर्ष। अगले प्रश्न को देखिए, प्रत्येक दो वर्ष के बाद लोकसभा में कितने सदस्य जो है वो सेवानिवृत्त हो जाते हैं? एक तिहाई हो जाते हैं, एक तिहाई बाहर चले जाते हैं। और लोकसभा के चुनावों में उम्मीदवार बनने के लिए कितनी न्यूनतम आयु की आवश्यकता होती है? तो 25 साल, ठीक है, 25 साल जो है लोकसभा के लिए और 30 साल राज्यसभा के लिए। इसके बाद छप्पनवे को देखिए, निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट स्तर का होता है? तो भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक या महान्यायवादी की बात की जाए या रिजर्व बैंक का गवर्नर, ये सब नहीं होते हैं। जो विपक्षी दल का नेता होता है या विपक्ष का नेता होता है, ठीक है, विपक्ष में से किसी एक को लीडर चुना जाता है, तो वो कैबिनेट लेवल के बराबर होता है। इसके बाद 57 को देखते हैं, राज्यसभा की कितनी सीटें उत्तर प्रदेश से हैं? तो कुल मिलाकर 31 सीटें हैं, ठीक है, राज्यसभा की टोटल कितनी है? 31। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 58, कितनी लोकसभा की संसदीय सीटें हैं? 80 है, अभी तक 80 है। इसके बाद 59, यहाँ कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी राज्यसभा की शक्तियों में से एक है। अब यहाँ कुछ शक्तियां दी, तो देखिए इसमें जितने भी हैं वो सब राज्यसभा की शक्तियों में नहीं आते हैं। कैसे नहीं आते हैं पढ़ लीजिए उसे। धन विधेयक और गैर धन विधेयक को पेश और लागू कर सकता है। धन विधेयक लोकसभा में ही पेश होता है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं इसका निर्णय लोकसभा करती है और मूल रूप से सत्ताधारी पार्टी करती है। और यह कराधान बजट और वार्षिक वित्तीय विवरणों में प्रस्ताव को मंजूरी देता है। इतनी पावर इसके पास नहीं होती है। पावर क्या होती है? जो गैर धन विधेयक होते हैं उस पर विचार और अनुमोदन कर सकता है और धन विधेयकों में संशोधन का सुझाव दे सकता है, सिर्फ सुझाव दे सकता है और कुछ नहीं कर सकता, और प्रायः सत्ता पक्ष इसको स्वीकार नहीं करता है। तो यही एकमात्र इसकी शक्ति है। बाकी जितने हैं आपातकाल की घोषणा को ये अकेले मंजूरी नहीं दे सकता। अगले प्रश्न को देखते हैं 60, उस भारतीय प्रधानमंत्री का नाम क्या है जिसने संसद में यह घोषणा की थी कि वह मंडल आयोग की सिफारिशों को लागू करने जा रहे हैं, और जैसे ही घोषणा होती है भारत में पूरा देश भर में यानी राष्ट्रव्यापी जो विद्रोह है वो झल, झलकने लगता है। तो यहाँ देखकर बताइए कौन सा होगा। ये बीपी सिंह थे, विश्वनाथ प्रताप सिंह, जिन्होंने कि मंडल कमीशन की रिपोर्ट को कुछ ज्यादा ही सीरियसली ले लिया था। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न संख्या 61, 1996 में जब अटल बिहारी वाजपेयी पहली बार प्रधानमंत्री बने थे तो उन्होंने प्रधानमंत्री के रूप में कितने समय तक काम किया था? अब चूँकि यहाँ अवधि पूछी जा रही है तो बहुत कम होगी, ये ऐसा लग, देखकर ही मालूम हो रहा है। सिर्फ़ दो हफ़्ते तक काम किया था, सिर्फ़ दो हफ़्ते तक, ठीक है, मात्र दो हफ़्ते तक। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद ये कहता है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा? तो ये पचहत्तर क्लॉज एक जो है उसी में प्रावधान दिखाई देता है, जो प्रधानमंत्री के बारे में प्रोविज़न दिखाता है उसी में 75 क्लॉज ए में ये कहा गया है। इसके बाद अगले को देखते हैं, 63 में कहा गया कि निम्नलिखित में से उसे चुनिए जिसने कि कभी भी भारत के उप प्रधानमंत्री के रूप में, यानी जो प्रधानमंत्री के सहयोगी होते हैं साथ में चिपके हुए, जैसे अपने यूपी में है दो उप मुख्यमंत्री, वैसे ही तो उप प्रधानमंत्री का कोई प्रावधान नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में, लेकिन उसके रूप में काम नहीं किया है, उस व्यक्ति को आपको चुनना है। तो यहाँ मोरारजी देसाई है, देवीलाल है, बीपी सिंह है और लाल कृष्ण आडवाणी है। देखिए विश्वनाथ प्रताप सिंह जो है इन्होंने उप प्रधानमंत्री की हैसियत से काम नहीं किया है। और बीजेपी की जो पिछली गवर्नमेंट थी, मोदी जी वाली नहीं, उससे पहले वाजपेयी जी वाली, तो उसमें लाल कृष्ण आडवाणी जी जो थे वो उप प्रधानमंत्री की हैसियत से काम कर रहे थे। इसके बाद आगे चल रहे हैं, प्रश्न संख्या चौसठ, भारत के पहले गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल, ये पूछने की बात नहीं है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद पर नियुक्ति का पात्र बनने के लिए किसी जज को उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में कितने वर्षों तक सेवा देनी आवश्यक होती है? मतलब पहले वो हाई कोर्ट में प्रैक्टिस कर चुका हो तो वहाँ न्यायाधीश के रूप में वो कितने समय तक सेवा देना उसके लिए अनिवार्य होता है। अधिवक्ता के रूप में तो और समय उस, मांगा जाता है, लेकिन न्यायाधीश के रूप में पाँच साल का वहाँ जो अनुभव है हाई कोर्ट वाला, वो उसे सुप्रीम कोर्ट में चाहिए होता है। ठीक, इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, किस याचिका के अंतर्गत न्यायालय अवर न्यायालय और किसी अन्य प्राधिकारी के समक्ष लंबित किसी मामले को उच्चतर अधिकारी या न्यायालय में स्थानांतरित करने का आदेश देता है कि आप जो है उसे संभाल नहीं पा रहे हैं, उसे सुलटा नहीं पा रहे हैं, तो उसे ऊँचे वाले न्यायालय या उच्च स्तरीय न्यायालय में ट्रांसफर कर दीजिए ताकि उसका जो निपटारा है या फैसला है वो जल्दी हो सके। तो ये जो होता है ना, इसमें आप शब्द से भी गेस कर सकते हैं, उत्प्रेषण होता है, मतलब प्रेषित कर दिया जाता है, मामला जो है उसको प्रेषित अर्थात भेज दिया जाता है आगे की ओर। ठीक, उत का मतलब होता है ऊपर या आगे और प्रेषण मतलब होता है भेजना, तो आगे की ओर उसको ट्रांसफर कर देते हैं क्योंकि वो उनसे निपट नहीं रहा होता है। इसके बाद 67 को देखते हैं, पूछा जा रहा है कि भारत में सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? तो ये फातिमा बीबी थी। ठीक, ये आपने बहुत बार पढ़ा होगा। अगले प्रश्न को देखते हैं, उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वचन से संबंधित मामले की सुनवाई करने के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? कम से कम, तो कम से कम पांच होनी चाहिए, मिनिमम, मैक्सिमम यहाँ नहीं कहा गया। इसके बाद देखिए 69, आर्टिकल नंबर 161 के हिसाब से निम्नलिखित में से किसे सजा माफ करने और सजा में हेरफेर करने की शक्ति प्राप्त है? तो यहाँ आप देखें भारत के राष्ट्रपति, विभिन्न राज्यों के राज्यपाल और भारत के मुख्य न्यायाधीश। इसके अलावा आप देख रहे हैं कि इसमें भारत के प्रधानमंत्री का भी नाम दिया है। तो यहाँ ये ठीक है कि राष्ट्रपति के पास क्षमादान की शक्ति होती है, उसकी अपनी पावर्स है, लेकिन आप जरा प्रश्न को देखिए यहाँ पर क्या कहा जा रहा है। आर्टिकल नंबर 161 तो जो एक सौ इकसठवें नंबर का अनुच्छेद है उसमें विभिन्न राज्यों के राज्यपालों के अंदर ये शक्ति का प्रावधान किया गया है। देखिए, राष्ट्रपति जो है वो राष्ट्र स्तर पर जिस तरह का काम करता है, लगभग सेम टू सेम वही काम राज्य स्तर पर राज्यपाल करता है, जो कि वो राष्ट्रपति का ही प्रतिनिधि होता है, उसके रिप्रेजेंटेटिव की हैसियत से ही वो काम करता है और कई मामलों में राष्ट्रपति से ज़्यादा पावरफुल वो स्टेट में होता है, मतलब प्रदेश में। खैर, तो इसका सी वाला सही। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, यानी सत्तरवां, और इसमें कहा गया कि स्वतंत्र भारत की पहली, मतलब किसी भी राज्य में पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो ये श्रीमती सरोजनी नायडू थी और उत्तर प्रदेश की ये पहली महिला राज्यपाल थी। इसके बाद प्रश्न संख्या इकहत्तर को देखते हैं, कौन सा कथन सही है जरा बताइए। तो प्रधानमंत्री और केंद्रीय परिषद के मंत्रियों द्वारा राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। ऐसा ही रहता तब तो जब मन मन करता जो सत्ता पक्ष है राज्यपाल को रवाना कर देता, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता है। हालाँकि मुख्यमंत्री इसमें षड्यंत्र कर सकते हैं। इसके बाद देखिए, केंद्रीय मंत्रिपरिषद के द्वारा राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है, या भारत के राष्ट्रपति जो है उनके द्वारा राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है, या राज्य विधानसभा के सदस्यों द्वारा राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। तो इसका हो जाएगा सी वाला। हालाँकि जो सत्ताधारी दाव पेच होते हैं ना, वो संविधान को भी एकदम लाचार और पंगु बना देते हैं। खासतौर पे जो हमारा भारतीय संविधान है, इसमें इतने ज़्यादा नियम और कायदे हैं कि उनका लाभ लेने में जो सत्ता पक्ष होता है वो कतई चूकता नहीं। जैसे किसी प्रदेश में किसी विशेष पार्टी की सरकार गठित हुई तो वो अपने मन माफिक राज्यपाल वहाँ बना ही लेंगे देर सवेर, ठीक। तो ये संविधान में ऐसा कोई सीधा प्रोविजन नहीं है, लेकिन वो फायदा ले लेते हैं, तो इसका सी वाला हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, 72 को देखिएगा, राज्यपाल के संदर्भ में कौन सा सही है। तो पहला दिया हुआ है स्टेटमेंट, यहाँ देखें, वह राज्य विधान परिषद के एक बटे चार सदस्यों को, मतलब एक चौथाई सदस्यों को मनोनीत करता है और एंग्लो इंडियन समुदाय से राज्य विधानसभा के लिए दो सदस्यों को वो मनोनीत कर सकता है। तो बताइए कि राज्यपाल इसमें से क्या-क्या कर सकता है और क्या नहीं कर सकता है। देखिए इसमें जो विकल्प दिया है तो इसमें से कोई नहीं, ठीक है, मतलब कोई भी जो कथन है वो सही नहीं है। एक चौथाई जो दिया है वो भी गलत है और एंग्लो इंडियन के दो सदस्यों की जो बात कही गई है वो भी गलत। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, 73, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अधीन राज्य के राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है? अध्यादेश तो 213वां है, उसके द्वारा राज्यपाल के पास जो अध्यादेश जारी करने की शक्ति है वो होती है, ठीक है। 213वां यानी इसका जो सी वाला है वो सही। अगले प्रश्न को देखते हैं, यहाँ कहा गया है कि कौन सा ऐसा पद है जो कि विधानसभा का सत्रावसान करने की ताकत रखता है। तो राज्यपाल होता है, विधानसभा ये राज्य स्तरीय हो गई ना, तो निश्चित रूप से यहाँ राज्यपाल ही सत्रावसान कर सकता है और कोई नहीं कर सकता। अगले प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न संख्या 75, भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किसके विरुद्ध अभियोग चलाने का प्रावधान नहीं है? राष्ट्रपति तक के विरुद्ध महाभियोग चल सकता है, लेकिन राज्यपाल के विरुद्ध नहीं चल सकता। राज्यपाल का जो पद होता है ना, इस मामले में काफी सेफ अभी तक माना जाता था, लेकिन अब वो भी डामाडोल हो गया है। इसके बाद 76 को देखते हैं, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत विधानसभा को विधान परिषद का सृजन करने का प्रस्ताव पास करने की इजाजत मिलती है? तो ये आर्टिकल नंबर यहाँ आपको याद करना पड़ेगा। ये एक सौ उनहत्तरवां आर्टिकल है जिसमें कि इस प्रकार का विधान परिषद का सृजन करने का जो प्रस्ताव है उसकी इजाजत मिलती है और हर राज्य में विधान परिषद हो ही ये आवश्यक नहीं। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। तो द्विसदनीय विधायिका है या एक सदनीय है, ये इसी बात पर डिपेंड करता है। किसी विधानसभा में भारतीय संविधान के अनुसार कम से कम या अधिक से अधिक कितने सदस्य हो सकते हैं, दोनों आपको बताने हैं। तो कम से कम तीस हो सकते हैं और दो सौ बहत्तर हो सकते हैं अधिक से अधिक, कम से कम अस्सी हो सकते हैं और अधिक से अधिक पाँच सौ चालीस, कम से कम चौवन हो सकते हैं और अधिक से अधिक तीन सौ तैंतीस हो सकते हैं, या फिर कम से कम साठ हो सकते हैं और अधिक से अधिक पाँच सौ हो सकते हैं। तो बताइए विधानसभा में कितने अधिकतम और कितने न्यूनतम होते हैं? तो इसका जो डी वाला है वही सही है, साठ और पाँच सौ वाला जो आंकड़ा है वो सही है। कम से कम साठ हो सकते हैं और अधिक से अधिक पाँच सौ हो सकते हैं। अगले प्रश्न को देखते हैं, अर्थात प्रश्न संख्या अठहत्तर। भारतीय राज्य में धन विधेयक होने के लिए एक विधेयक को कौन प्रमाणित करता है? मतलब वो विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इस बात का सर्टिफिकेट उसको कौन देता है? तो ये राज्य विधानसभा का अध्यक्ष देता है। ठीक है, राज्य की बात की जा रही है तो राज्य स्तर पर यह काम कौन करता है? राज्य विधानसभा का अध्यक्ष करता है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। स्वतंत्र भारत में उत्तर प्रदेश के पहले विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? तो उत्तर प्रदेश की जो विधानसभा है उसके पहले अध्यक्ष कौन थे? पुरुषोत्तम दास टंडन थे। ठीक है, पीडी टंडन इन्हें कहा जाता था। इसके बाद अगले प्रश्न को देखें यानी अस्सीवां, और इसमें पूछा गया है कि पंचायती राज व्यवस्था के तहत ग्राम सभा के सदस्य कौन होते हैं? तो ये वयस्क तो होते ही हैं और पंचायत क्षेत्र के मतदाता के रूप में पंजीकृत कोई भी व्यक्ति जो कि वयस्क है, चूंकि मतदाता के रूप में पंजीकृत है तो वयस्क होगा ही, तो वो इसका पात्र हो सकता है। ठीक है, वो ग्राम सभा का सदस्य बन सकता है। तो इसका सी वाला सही है। इसके बाद आगे चलते हैं और विकल्प इतने आसान है कि बहुत आराम से आप गेस कर सकते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन ग्राम पंचायत की सर्वप्रथम महिला सरपंच है, उनका नाम आपको बताना है। तो ये छवि राजावत है। ठीक है, छवि राजावत ये ग्राम पंचायत की सर, सबसे पहली महिला सरपंच। इसके बाद 82 को देखते हैं। 82 में कहा जा रहा है कि पांचवी अनुसूचित क्षेत्रों में आने वाले राज्य पंचायतों यानी अनुसूचित क्षेत्र तक उसका पूरा फैलाव है, वहां से संबंधित अधिनियम 1996 के तहत आते हैं। मतलब ये पूछा जा रहा है कि जो पांचवी अनुसूची वाले क्षेत्र होते हैं उसमें कितने राज्य या पंचायतें जो हैं वो इस अधिनियम के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ जो संख्या दी हुई है उसे देखिएगा, सात दिया है, नौ दिया है, दस दिया है और तेरह दिया है, टोटल दस आते हैं। इसमें संख्या कितनी होगी? टोटल दस होगी। इसके बाद अगले यानी तिरासीवें प्रश्न को देखते हैं। इसमें आपसे पंचायती राज दिवस किस तारीख पर मनाया जाता है वो तारीख पूछी जा रही है और ये बताया गया है कि ये दिन जो है, जिस दिन इसको सेलिब्रेट किया जाता है, वो तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम 1992 के पारित होने का समय है।
तो ये तारीख थी 24 अप्रैल की और प्रत्येक वर्ष पंचायती राज दिवस जो है वो 24 अप्रैल की तारीख पर सेलिब्रेट किया जाता है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, भारत में किस राज्य ने सबसे पहले पंचायती राज की शुरुआत की थी? राजस्थान, सिंपल है। 85 को देखते हैं, पहला पंचायती राज दिवस किसके द्वारा घोषित किया गया था? मतलब पहला राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस जो है वो किसके द्वारा घोषित किया गया था? तो ये प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी के द्वारा पहली बार घोषित किया गया था। इसका बी वाला सही है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखें, तिहत्तरवां संविधान संशोधन ये किससे संबंधित है? तो अभी हम लोग बात कर रहे हैं पंचायती राज संस्थाओं की, तो उसी से इसका संबंध है, ठीक है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन। इसके बाद 87 को देखते हैं, पंचायती राज को पहली बार 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को किस जिले में पेश किया गया था? जिले का नाम क्या था? तो नागौर जिला था, ठीक है, नागौर जिला जो था वहां पे 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को इसको पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया था। इसके बाद अगले प्रश्न यानी अट्ठासीवें को देखते हैं, हमारे संविधान के किस भाग में तीन सोपानों में पंचायत बनाने की परिकल्पना की गई है? तीन सोपान मतलब टी, तीन जो है वो स्टेज होनी चाहिए। तो इसका जो राइट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा पहला वाला, भाग नौ। भाग नौ जो है उसमें इस प्रकार का प्रोविजन दिखाई देता है। प्रश्न संख्या नवासी को देखते हैं, निम्नलिखित में से क्या पंचायती राज संस्था नहीं है? तो इसमें आप देखिए कि ग्राम सभा, ग्राम पंचायत ये तो रहेंगी और न्याय पंचायत भी होती है, न्याय पंचायत उससे बाहर नहीं है, लेकिन जो ग्राम सहकारी संस्था है वो पंचायती राज संस्था का हिस्सा नहीं है। ये सही है कि वो ग्रामीण क्षेत्र से संबंध रखती है, लेकिन वो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन जो है उनसे बिलोंग नहीं करती है, तो इसका डी वाला हो जाएगा। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, नब्बे, भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरालीस ख के अधीन गठित जो ग्रामीण क्षेत्र हैं उनके लिए स्व सरकार की संस्था कौन सी है? तो ग्राम पंचायत है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। ग्रामीण क्षेत्रों के लिए अगर स्व सरकार मतलब अपनी सरकार, तो संस्था यहाँ पे सीधी बात है कि ग्राम पंचायत होगी। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, 91, ग्राम पंचायत के तंत्र में तीन स्तर होते हैं। तो ब्लॉक स्तर पर क्या होता है? पंचायत समिति होती है, प्रत्येक ब्लॉक स्तर पे पंचायत कमेटी होती है जो कि विभिन्न फैसले लेती है। इसके बाद 92 को देखते हैं, 92 में कहा जा रहा है, 92 है कहाँ पे? ये है। इसमें कहा गया कि कौन सी समिति थी या कौन सी कमेटी थी जिसकी की रिकमेंडेशन की वजह से पूरे देश में पंचायती राज संस्थाओं के प्रारंभ होने के लिए एक मंच स्थापित किया गया। तो ये बलवंत राय मेहता समिति थी, आपने बहुत बार पढ़ा होगा, बलवंत राय मेहता समिति। इसके बाद 93 को देखते हैं, भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरालीस एक के हिसाब से पंचायतों, यहाँ पे आई है असल में, ठीक, एक नहीं है ये आई है, दो सौ तिरालीस आई के हिसाब से पंचायतों की वित्तीय स्थिति की समीक्षा के लिए वित्त आयोग का गठन कब किया जाता है? तो वित्त आयोग जो है वो हर पांच साल के लिए गठित होता है, पांच साल बाद भंग हो जाता है, फिर से गठन होता है, ठीक। तो यहाँ पांचवें वर्ष की समाप्ति पर, हर पांचवें वर्ष की समाप्ति पर। इसके बाद 94 को देखते हैं, 94 में कहा गया कि किसी ग्राम पंचायत के द्वारा उप प्रधान को पद से हटाने के लिए कम से कम कितने पंचायत सदस्यों का समर्थन आवश्यक है। मतलब जो उप प्रधान है ग्राम पंचायत का, उसको आप उसके पद से हटाना चाहते हैं तो कितने सदस्य कम से कम सपोर्ट करें? देखिए जो कुल सदस्य संख्या है उसके दो तिहाई सदस्यों का समर्थन आवश्यक है। इतना अगर समर्थन नहीं प्राप्त होता है तो उसे हटाया नहीं जा सकता है।
इसके बाद 95 को देखते हैं, भारत में ग्राम पंचायतों की संख्या। अब देखिए इसमें संख्या गलत दी है, इसमें से कोई भी विकल्प जो है वो सही नहीं। अगले प्रश्न को देखते हैं 96, एक ग्राम पंचायत में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत पद आरक्षित होने चाहिए? तो 33%, ठीक है। यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ पर जो 33% वाला विकल्प है वो सही है। इसके बाद संतानवे को देखते हैं, यहाँ कहा जा रहा है कि जो पंचायती राज संस्था है, भारत सरकार ने 27 अगस्त 2009 को, यहाँ प्रश्न को ध्यान से देखिएगा, 27 अगस्त 2009 को भारत सरकार के केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के आरक्षण के लिए मंजूरी दी थी। तो महिलाओं के आरक्षण के लिए कितने परसेंट की? 50%, ठीक, 50% आरक्षण की मंजूरी दी थी। 98 को देखते हैं, एक ग्राम पंचायत में ग्राम के वार्डों से चुने हुए कितने सदस्य होते हैं जिन्हें कि पंच कहा जाता है। मतलब ग्राम जो होते हैं या गांव होते हैं उसमें वार्ड बने होते हैं, तो वार्ड वार सदस्य चुने जाते हैं, जैसे टाउन एरिया में सभासद होते हैं, ठीक वैसे ही। तो 5 से लेकर 20 तक हो सकते हैं, 7 से लेकर 17 तक हो सकते हैं, 10 से 20 हो सकते हैं, या फिर 5 से 9 हो सकते हैं, 7 से 17 हो सकते हैं। देखिए कम से कम 7 और अधिक से अधिक 17, ये उसके साइज पर, मतलब वार्ड जो है ना उसके साइज पर डिपेंड करता है। इसके बाद 99 को देखते हैं, एक व्यक्ति के लिए पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? तो 21 साल है, ठीक है। पंचायत का सदस्य बनने के लिए कम से कम उसे 21 साल का होना चाहिए। और लास्ट क्वेश्चन इस क्विज का देखते हैं, किस राज्य में पंचायती राज प्रणाली नहीं है? तो नागालैंड में नहीं है, बाकी जितने आप देख रहे हैं वहां पर है, सिक्किम में भी है, हिमाचल में भी है, गोवा में भी है, लेकिन नागालैंड में नहीं है। तो यहाँ तक हमने इस क्विज को कंप्लीट किया है और तब तक के लिए नमस्कार।